हेलो दोस्तों, फेसबुक एड्स कोर्स के आज के इस पार्टिकुलर वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप custom audience क्रिएट करेंगे based on the lead form, यानी लीड फॉर्म कैंपेन आपने चलाया होगा और उसके बेस पर आप किस तरीके से custom audience क्रिएट करेंगे, ये सब हम आज के वीडियो में जानेंगे। I hope कि इससे पहले वाली वीडियो आप देख चुके होंगे इस कोर्स में, जो मैं आपको बता चुका हूं कि custom audience क्या होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट बेस पर किस तरीके से हम custom audience क्रिएट करेंगे, वो सब मैं आपको बता चुका हूं। एक कंप्लीट कोर्स ही मैं क्रिएट कर रहा हूं फेसबुक एड्स कोर्स के ऊपर। आप यहां पे जब आएंगे मेरे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यहां मैंने काफी अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज कर रखा है इन सारे ट्यूटोरियल्स को। एक प्लेलिस्ट ही है जिसमें मैं अभी तक 24 वीडियोस बना चुका हूं और आपको बेसिक टू एडवांस लेवल पर फेसबुक एड्स सिखा रहा हूं। और फेसबुक एड्स आपको सिखाऊं और उसमें custom audience की बात ना हो, ये हो ही नहीं सकता। तो मैं अभी लास्ट के 5-6 वीडियो custom audience के ऊपर ही बना रहा हूं। किस तरीके से आप इंस्टाग्राम प्रोफाइल विजिटर्स के हिसाब से आप बनाएंगे custom audience, किस तरह से आप वीडियो वॉच के अकॉर्डिंग custom audience बनाएंगे, किस तरीके से आप फोन नंबर या ईमेल लिस्ट के अकॉर्डिंग आप custom audience बनाएंगे, इन सब के बेस पर मैं बना चुका हूं आपके लिए वीडियो। आप जाके डिटेल वीडियोस देख सकते हैं। आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने इस तरीका कैंपेन क्रिएट करा होगा जो लीड फॉर्म पर आप चाहते हैं लीड लेना, लीड एक्वायर करना आप चाहते हैं अपने कस्टमर से, और आप चाहते हैं कि ऐसे यूजर को टारगेट करना जो आपके जो क्लाइंट है, आपने उनके लिए एड रन करा, उनके एड को देखकर उन्होंने फॉर्म को ओपन तो करा, उन्होंने उनके सामने फॉर्म तो ओपन हो रही, लेकिन उन्होंने अपने डाटा नहीं दिया और वहां से वो एग्जिट कर गए। तो ये एक इवेंट क्रिएट हो चुका है। अब आप उसके बेस पर फिर से उन्हें ऐड दिखा सकते हैं और इस बार मैक्सिमम चांस है कि वो अपना लीड दे दे, क्योंकि आप यहां पर उन्हीं लोगों को टारगेट करेंगे और उन्हीं लोगों को आप अपना ऐड दिखाएंगे जो पहले इंटरेक्ट कर चुके हैं आपके ऐड के साथ। इसीलिए हम इसे custom audience कहते हैं, यानी ऐसा ऑडियंस जो कहीं ना कहीं पहले हमारे ऐड के साथ, हमारे कंटेंट के साथ इंगेज या इंटरेक्ट कर चुका हो। तो आप आ जाएंगे इस तरीके से ऑडियंस वाले सेक्शन में। लेकिन इससे पहले आपको यह जानना होगा कि ये लीड फॉर्म या इंस्टेंट फॉर्म वाले ऐड क्या होते हैं, किस तरीके से हम लीड फॉर्म डिजाइन करते हैं, किस तरह से इंस्टेंट फॉर्म वाले हम कैंपेन चलाते हैं। अगर आपको नहीं पता तो इस ट्यूटोरियल में ये जो प्लेलिस्ट आपको दिख रही है फेसबुक एड्स कोर्स, इसमें वो सारे वीडियो अवेलेबल है, आप यहां से इजीली सीख सकते हैं। ठीक है, आगे का फर्दर काम यहां पे आता है, आप आएंगे ऑडियंस में, ऑडियंस सेक्शन में हम आते हैं अपने किसी भी टाइप का custom audience बनाने के लिए। ठीक है, तो अभी मैं आपको बता, बता देता हूं, और इससे पहले मैंने बहुत सारे custom audience क्रिएट भी करा है। आप यहां देखेंगे, यहां देखेंगे ये मेरे क्लाइंट है रियल एस्टेट से रिलेटेड, मैंने उनके लिए यहाँ पे custom audience क्रिएट करा है। Twenty four, twenty five percent video watch है, उस हिसाब से मैंने custom audience क्रिएट करा है। फिर 50% वीडियो वॉच है, इसके अकॉर्डिंग भी मैंने custom audience क्रिएट करा है। Instagram profile visit, my customer list है, एक मेरे क्लाइंट है फोटोग्राफर, वो उन्होंने मुझे लिस्ट दिया था अपने कुछ क्लाइंट के, उनके ईमेल आईडी और फोन नंबर दिया था। आप उनके बेस पर भी अपना आप custom audience क्रिएट कर सकते हैं और आप उन्हें ऐड दिखा सकते हैं। तो बहुत अच्छा ऑप्शन है, ये बहुत ही अमेजिंग फीचर है फेसबुक के अंदर, जहां पर आप लेजर टारगेटिंग कर सकते हैं और आप उन्हीं लोगों को अपना ऐड दिखाएंगे जो कहीं ना कहीं पहले से आपके साथ इंटरेक्ट कर चुके हैं। ठीक है, तो अब हम चलते हैं, एक न्यू ऑडियंस हम क्रिएट करते हैं।
based on the lead form. ठीक है, क्रिएट ऑडियंस पर आप क्रिएट क्लिक करेंगे, custom audience पे जाना है और आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन हो जाएंगे, your sources और मेटा सोर्सेस। अब इन दोनों का क्या मतलब होता है? मेटा सोर्सेस के मतलब है कि जो भी प्रॉपर्टी मेटा के अंतर्गत आती है, जैसे मेटा के अंदर Facebook, Instagram, Facebook page, Instagram page होंगे, लीड फॉर्म होंगे, वीडियोस आप जो भी अपलोड करते हैं अपने पेज पर, शॉपिंग, इंस्टेंट एक्सपीरियंस, ये सारे क्या है, ये मेटा के अंतर्गत आते हैं। और दूसरा है your sources, जो डायरेक्टली मेटा के कंट्रोल में नहीं आते, वहां पर कोई भी इंटरफेयर नहीं होता मेटा का, लेकिन आप कोई कोड आप वहां पर अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप कोई इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं मेटा को, जिससे उन, उनके बीच कनेक्टिविटी हो जाती है। जैसे अगर आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट के जो यूजर हैं, जो विजिटर्स हैं, आपके किसी एक स्पेसिफिक पेज पर इंटरैक्ट करा आपने आपके यूजर, और आप चाहते हैं कि अपनी वेबसाइट को फिर से आप ऐड दिखाना, रीटारगेटिंग करना, तो इसके लिए आपको अपना जो फेसबुक एड अकाउंट है उसका पिक्सल ऐड करना पड़ेगा आपको अपनी वेबसाइट पर। फिर इन दोनों के बीच कनेक्टिविटी स्टैब्लिश हो जाएगी और फिर आप अपने वेबसाइट के विजिटर को टारगेट कर सकते हैं। ऐसा अक्सर आपको देखने को मिलता होगा जब आप फ्लिपकार्ट, अमेजन या मीशो पे आप जाते हैं, वहां पर आप प्रोडक्ट को एक्सप्लोर करते हैं, वहां पे आप तो क्या होता है, जो आपकी एक्टिविटी है वो ट्रैक कर ली जाती है। वहां पर आप किसी प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट करते हैं और वहां से एग्जिट कर जाते हैं, तो आपका इवेंट क्रिएट हो गया है। फिर बाद में आपको वही ऐड आपके इंस्टाग्राम पर, आपके फ्लिप, आपके इंस्टाग्राम पर, आपके जो फेसबुक अकाउंट है वहां पर देखे जाते हैं। वो इस वजह से क्योंकि आपकी जो एक्टिविटी थी, आपने वहां पर कुछ लाइक करा होगा, आपने कोई ना कोई प्रोडक्ट को एक्सप्लोर करा होगा, वो आपकी एक्टिविटी को ट्रैक कर लिए और फिर आपको वही ऐड दिखाया जा रहा है। इसी तरीके से आप अपना कस्टमर लिस्ट के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे custom audience बना सकते हैं। आप यहाँ पर एक फाइल होती है सीएसवी, उस फाइल में आप अपने कस्टमर की जितने भी ईमेल है और फोन नंबर है वो डालकर यहाँ पर अपलोड करेंगे तो फेसबुक क्या करेगा, उस ईमेल आईडी से, उस फोन नंबर से जितने भी इंस्टाग्राम या फेसबुक अकाउंट बने होंगे वो आपके ऑडियंस हो जाएंगे और फिर आपका ऐड उन्हीं लोगों को दिखेगा जिस ईमेल आईडी से आपने यहाँ पे पेस्ट करा होगा और उस ईमेल आईडी से जितने भी अकाउंट बने होंगे उनको टारगेट करेंगे। तो आप इस तरीके से अलग-अलग तरीके से यहाँ पे custom audience क्रिएट कर सकते हैं। और इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लीड फॉर्म वाले पे देखेंगे, आपने कोई कैंपेन चलाया होगा लीड फॉर्म का और आपको अब जो क्या करना है, ऐसे लोगों को टारगेट करना है जो आपके लीड फॉर्म को ओपन तो करा लेकिन उन्होंने क्या करा, वो डाटा नहीं दिया आपको, अपने फोन नंबर, ईमेल आईडी अपने उन्होंने ये चीज नहीं दी, तो आप उन्हें टारगेट फिर से कर सकते हैं। तो लीड फॉर्म वाले पे आपको क्लिक करना है, यहां पर नीचे नेक्स्ट करना है और आपके सामने एक ओपन हो जाएगा न्यू इंटरफेस। अब यहां पर देखेंगे आप create a lead form custom audience, ठीक है। यहाँ आपको इवेंट पर जाना है, यहाँ पे ड्रॉप डाउन करेंगे, यहाँ तीन इवेंट आपको दिख रहे होंगे। Anyone who open this form, अब आपका एड रन हो रहा है, लीड फॉर्म या इंस्टेंट फॉर्म आप उसे कह सकते हैं। कोई यूजर आया, उसके सामने कोई इंप्रेशन हुआ आपके एड का, उसने एड पर क्लिक करा, उसके सामने फॉर्म ओपन हो गए। अब उन्होंने फॉर्म को ओपन तो करा, बस उन्होंने अपना नंबर, ईमेल आईडी, अपने सिटी वगैरह का नेम, यानी जो भी डाटा आप चाहते हैं कस्टमर से एक्वायर करना, उन्होंने वो फिल नहीं करा। तो यही पूछ रहा है कि anyone who open this form, कोई भी जिसने मेरे कैंपेन पे जो चल रहे थे उसके फॉर्म को ओपन करा लेकिन उन्होंने डाटा उन्होंने नहीं दिया। नीचे फिर यहाँ पे account centre account who open but didn't submit form, किसी ने ओपन करा फॉर्म को बट उसने डाटा भी वहां पे दिया लेकिन उसने फॉर्म को सबमिट नहीं करा, ये दूसरा इवेंट है। और तीसरा यहाँ पर who open and submit form, किसी ने मेरे ऐड को देखा, उसने ओपन करा, वहां पर वो अपने डाटा को फिल कर दिया और उसे सबमिट भी कर दिया। तो हमें इस इवेंट को नहीं करना क्योंकि उसने जब डाटा सबमिट ही कर दिया तो उससे मुझे अब कोई बात नहीं, उससे मुझे ऐड दिखाना नहीं। ऊपर के दो मेजर इवेंट है यहाँ पे, तो मैं क्या करूंगा, anyone who open this form, कोई भी जिसने मेरे लीड फॉर्म को ओपन करा लेकिन उसने सबमिट नहीं करा या उसने डाटा नहीं दिया अपना, मैं उसे ही टारगेट करना चाहूंगा। तो ये वाले इवेंट मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूंगा। अब यहाँ पर आएंगे आप, पेज यहाँ पे सेलेक्ट करना है, उस पेज से जिस पेज से आपने एड रन करा था फिर फेसबुक इंस्टेंट लीड फॉर्म वाले, ठीक है। तो यहाँ पे पर्सनल पे आना है, मैं यहाँ पे अपने क्लाइंट का यहाँ पे सेलेक्ट कर लूंगा जिस पे मैंने चलाया था एड, ठीक है। तो यहाँ पे जाना है, यहाँ पे देखिए टेक्नोपीडिया सॉफ्ट है, ये मेरे क्लाइंट्स हैं। अब आपको ये देखना है कि इस फेसबुक पेज से कितने लीड फॉर्म वाले कैंपेन चले थे। तो यहाँ पर आपको लीड फॉर्म भी सेलेक्ट करना है कि किस लीड फॉर्म पे जो एंगेजमेंट आई थी, जो किसी भी ओपन करा था और उसने सबमिट नहीं करा अपना डाटा, तो आपको ये भी यहाँ पे बताना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसे ड्रॉप डाउन करूंगा, यहां से यहाँ पे सेलेक्ट ऑल, यहाँ पे आप ये कर सकते हैं, आपने जितने भी लीड फॉर्म ओपन करा था, आपने जितने भी कैंपेन चलाए थे इंस्टेंट फॉर्म वाले, आप उन सबको यहाँ पे सेलेक्ट ऑल कर सकते हैं, या फिर आप किसी स्पेसिफिक लीड फॉर्म को भी आप टारगेट कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूं कि ये वाला जो लीड फॉर्म है, ठीक है, जो 6 अप्रैल को चली थी, मैं चाहता हूं कि इस लीड फॉर्म को जिस किसी यूजर ने ओपन करा लेकिन अपना डाटा नहीं दिया, मैं उसे ही टारगेट करना चाहता हूं। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, ये is totally up to you, ये आपके ऊपर है आप किस तरीके से इन्हें टारगेट करना चाहते हैं। सेलेक्ट कर भी सकते हैं टोटल को, या फिर किसी एक स्पेसिफिक को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं किसी एक स्पेसिफिक को सेलेक्ट कर लिया हूं, ठीक है। अब यहाँ पे रिटेंशन रेट है, इसका क्या मतलब है, ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, जितने भी मैंने custom audience वाले जितने भी वीडियोस लाए उसमें बता चुका हूं। तो कस्टम यहाँ रिटेंशन का मतलब ये होता है कि लास्ट 90 डेज में, यानी आपने कैंपेन क्रिएट करा है और आपका कैंपेन लाइव हुआ है, लास्ट 90 डेज से चल रही है, अब आपने कैंपेन को स्टॉप कर दिया है। अब यहां पर आपको फेसबुक को आपको यह बताना है कि लास्ट 50 डेज या लास्ट 60 डेज में जितने भी मेरे यूजर थे जिन्होंने मेरे फॉर्म इंस्टेंट फॉर्म वाले कैंपेन को ओपन करा और उसने डाटा नहीं दिया, आपको उन्हें मेरे कस्टमर लिस्ट में, मेरे custom audience में लाने हैं। तो ये उसी के अकॉर्डिंग आपको custom audience प्रोवाइड करेगा। यहाँ मैक्सिमम आप 90 डेज डाल सकते हैं और कम से कम आप कितने ही दिन डाल सकते हैं यहाँ पे, तो 90 डेज रख सकते हैं। या मुझे ये जरूरत है कि मुझे 60 दिन के अंदर जितने भी लोगों ने जो रिसेंट वाले हैं, जिन्होंने अभी लास्ट के 60 डेज या 30 डेज में मेरे ऐड को देखा हो और उन्होंने फॉर्म को फिलअप नहीं करा, तो मुझे उन्हें ही यहाँ पे टारगेट करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ऑडियंस का नेम भी रख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लीड फॉर्म मैं इस तरीके से नाम रख देता हूं ताकि मुझे याद हो कि मैंने किस क्लाइंट के लिए किस टाइप का custom audience बनाया हूं, ठीक है। इससे आपको क्या होता है, जब आप मल्टीपल क्लाइंट के लिए मैनेज करते हैं फेसबुक एड्स तो आपको कंफ्यूजन नहीं होता और आपकी एफिशिएंसी इंक्रीज होती है। तो मैं यहाँ पे टेक्नोपीडिया ये भी नाम रख दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन डालना चाहते हैं वो भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ऑप्शनल है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज है, यहाँ पे देखिए आपने एक पेज के अकॉर्डिंग, यानी आपने ये देखा कि एक कोई पेज है, उस पेज से जो भी कैंपेन चले थे कोई स्पेसिफिक लीड फॉर्म, उससे मुझे जो भी डाटा मिलेगा मैं उसे यहाँ पे कैप्चर करूंगा। यहाँ पे इंक्लूड मोर पीपल, अब यहाँ पे चाहते हैं आप अपना custom audience को इंक्रीज करना। इसी तरह आपका दूसरा कोई भी पेज है, आप उस पेज पर भी आपने एड रन करा लीड फॉर्म, अब उस पर भी ऐसी सिचुएशन आई होगी कि कई सारे लोगों ने आपके लीड फॉर्म को ओपन करा होगा लेकिन उन्होंने वहां पे लीड फॉर्म सबमिट नहीं करा या डाटा नहीं डाला, तो आप उस पेज को भी यहाँ पे इंक्लूड मोर पीपल करेंगे। फिर आपके सामने सेम इसी तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आपको फिर से इवेंट बनाना है, फिर से आपको न्यू पेज ओपन करना है यहाँ पे, ठीक है। उस पेज को सेलेक्ट करना है जिस पेज से आपने एड रन करा था। उसके बाद यहाँ पे लीड फॉर्म भी आप फिर से वहां पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप रिटेंशन बताएंगे और यहाँ से आपकी जो ऑडियंस है वो बड़ी होती चली जाएगी। इसी तरह आप इंक्लूड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ अपना एक क्लाइंट है मेरा, उनके थ्रू जो भी चला था लीड फॉर्म कैंपेन, मैं उसे ही टारगेट करूंगा, यहाँ से क्रिएट ऑडियंस करूंगा। अब आप देखेंगे कि मेरा एक custom audience क्रिएट हो चुका होगा। मैं यहाँ से डन कर दूंगा। यहाँ देखेंगे आप ये लीड फॉर्म custom audience है, एस्टिमेट साइज ऑडियंस साइज है यहाँ पे बिलो थाउजेंड है, टाइप क्या है custom audience, मैंने कब क्रिएट करा, इसे आप एडिट इसे आप एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ से अब यहाँ देख, ये अभी पॉपुलेटिंग कर रहा है। फेसबुक कहता है कि मुझे कुछ टाइम दीजिए, मैं आपके लिए custom audience क्रिएट कर रहा हूं और आपके इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग ही वो custom audience क्रिएट करेगा। थोड़ा सा टाइम लेता है, मैक्सिमम 24 our होते हैं, बट ये कभी-कभी बहुत जल्दी भी हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे आपके थ्रू जितने भी custom audience क्रिएट करे होंगे वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। अब आपको इसे इस्तेमाल कैसे करना है, तो इस्तेमाल वैसे करना है जैसे आप सिंपली कोई कैंपेन डिजाइन करते हैं। मैं अपने दूसरे वीडियो में भी काफी बार आपको बता चुका हूं। सिंपल आपको यहाँ पे जाना है, जिस तरह से आप कैंपेन डिजाइन करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे चाहता हूं कि क्रिएट वाले जाओ, जाऊंगा यहाँ पे और कोई ट्रैफिक कैंपेन चूज करूंगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने ट्रैफिक कैंपेन चूज करा, किसी भी टाइप का आप कैंपेन चूज करते हैं। ये जो custom audience आपने बनाया है इसको इस्तेमाल करेंगे हम यहाँ पे एडसेट लेवल पर, जहां पे हम ऑडियंस की टारगेटिंग करते हैं। वहां पर हम मैनुअली कीवर्ड नहीं डालेंगे, हम बिहेवियर नहीं डालेंगे, वहां पर ऑडियंस का इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं हम उन्हें ऐड दिखाएंगे। हम तो उन्हें ऐसा ऐड दिखाएंगे जो पहले से एंगेज कर चुके हैं, जो मुझे पता है कि ये वो ऑडियंस है जो मेरे लीड फॉर्म को देखे हैं, उन्हें उन्होंने ओपन करा लेकिन फॉर्म फिल नहीं करा, ठीक है। तो मैं उन्हें ही दिखाना चाहता हूं, इसलिए मुझे यहाँ पे इंटरेस्ट पे या यूजर के बिहेवियर डेमोग्राफिक से कोई लेना देना नहीं है। डायरेक्ट आप यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पे जो ऑप्शन मिलता है आपको, यहाँ देखिए custom audience का। अब इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके थ्रू जितने भी custom audience क्रिएट करे होंगे होंगे यहाँ पे सारे लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएंगे। अब आप जिस भी क्लाइंट के लिए एड रन कर रहे हो और उनके लिए जो भी आपने custom audience क्रिएट करा है आपने यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। जैसे मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ लीड फॉर्म custom audience Technopedia, ये सेलेक्ट हो चुका है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ पर आपको ठीक इसी तरह जिसे आप दूसरे कैंपेन में करते हैं, आप यहाँ पे प्लेसमेंट वगैरह सेलेक्ट करते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे फिर आप ऐड क्रिएटिव वगैरह लगाते हैं, यहाँ पे पेज सेलेक्ट करते हैं, ऐड मीडिया, यहाँ पे टाइटल, डिस्क्रिप्शन और कॉल टू एक्शंस वगैरह आप डालते हैं और अपने कैंपेन को आप लाइव कर देते हैं। I hope कि फिर आपको समझ में आ चुका होगा अब कि किस तरह से हम custom audience क्रिएट करते हैं, किस तरीके से लीड फॉर्म के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर अपना custom audience बनाएंगे और उसे नेक्स्ट अपने कैंपेन में हम उसे इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह से अगर आप कंप्लीट फेसबुक एड्स कोर्स सीखना चाहते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस और कोर्सेज क्रिएट करा है। अगर आप अभी आएंगे मेरे यूट्यूब चैनल पर विजिट करेंगे तो मैंने यहाँ पे 550 प्लस वीडियोस क्रिएट करा है डिजिटल मार्केटिंग के सेगमेंट के ऊपर। आपको हर तरह के वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अगर आप मेरे चैनल को विजिट करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं आप कितने अमेजिंग कोर्सेज हैं, वीडियोस हैं जो मैंने आप लोगों के लिए फ्री में बनाया है। ये चैनल आपकी डिजिटल मार्केटिंग जर्नी को काफी आसान कर देगा। अगर आप जानते होंगे कि डिजिटल मार्केटिंग एक डायनेमिक फील्ड है, इसमें रोज नए नए चेंजेस आते हैं, अपडेट्स आते हैं, नए नए टूल्स होते हैं, तो आपको यहाँ पर कुछ ऐसे सोर्स के साथ कनेक्ट होना है जो ऑथेंटिक हो, जो रियल डाटा से आपको सिखाए, प्रैक्टिकल करके चीजों को आपको समझाए। तो उसके लिए मेरा चैनल है, आप यहाँ पे विजिट करेंगे। कोई भी ट्यूटोरियल मैं यहाँ पे बताता हूँ, आपको प्रैक्टिकल करके चीजों को दिखाता हूं ताकि कोई भी चीज आपको ऐसी ना हो जो समझ में ना आए। ठीक है, इस तरीके से आप आ सकते हैं या प्लेलिस्ट में आप यहाँ पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज मैंने अभी तक क्रिएट करा है डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड। चाहे आपको एसईओ सीखना हो, WordPress Website Development सीखना हो, Instagram marketing, Facebook marketing, email, ChatGPT, WhatsApp business, Google business profile, Google ads, यहाँ पे यूट्यूब एसईओ देख सीखना है, लिंक्डइन मार्केटिंग है, यहाँ पे ये सब कोर्सेज मैं अभी तक क्रिएट कर चुका हूं। और फेसबुक के ऊपर अगर आप डिटेल सीखना चाहते हैं ये सारी चीज, तो ये कोर्स है, ये देख सकते हैं आप, मेरा प्लेलिस्ट है, इसे क्लिक करेंगे तो मैंने बेसिक टू एडवांस लेवल पर आपको चीजों को सिखाया है, प्रैक्टिकल करके आपको सिखाया है, इजी लैंग्वेज में आपको सिखाया है, वो भी फ्री में, आपसे कोई भी चार्ज नहीं किया जाएगा। इसलिए अभी मेरे चैनल को विजिट करके सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए हमारे साथ, ताकि आगे आने वाली इसी तरह की सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्दी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.